गुड मॉर्निंग एवरीवन। आज अपन ऑनलाइन क्लासेस के थ्रू, और आपको पता है क्यों ऑनलाइन क्लासें लग रही है, अगर भारत में कोरोना नहीं आता और लॉकडाउन नहीं होता तो शायद हम आपकी क्लास में आपके सामने होते। इसके चलते ये टेंथ क्लास का पहला चैप्टर साइंस सब्जेक्ट का हम लेके आ रहे हैं प्रकाश पब्लिक की ओर से। तो आपको ये जो पहला चैप्टर है अपने जो दिख रहा होगा, भोजन एवं मानव स्वास्थ्य, food and human health से रिलेटेड ये चैप्टर है। बड़ा अच्छा चैप्टर है और इसमें से जो भी तीन चार मार्क्स के क्वेश्चन आते हैं, बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन आते हैं इस चैप्टर में से। तो देखो, सबसे पहले बात यही आती है कि भोजन एवं मानव स्वास्थ्य, क्योंकि मानव की मूलभूत आवश्यकताओं में सबसे पहली मूलभूत आवश्यकता एक तरह से यही देखी गई है कि भोजन हम किस क्वालिटी का भोजन खा रहे हैं, भोजन कब खा रहे हैं, भोजन को कैसे खाना चाहिए, भोजन में पर्याप्त मात्रा में विटामिन, आपका उसके अंदर प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, मिनरल्स, खनिज लवण, जल, हर चीज़ की हम अब प्रॉपर मात्रा में पूर्ति कर रहे हैं या नहीं कर रहे। कहीं हम कुपोषण का शिकार तो नहीं हो रहे, कहीं हम सड़ा गला भोजन तो नहीं खा रहे, कहीं हम ऐसे कुछ नशीले पदार्थों का सेवन करके हमारे स्वास्थ्य पे विपरीत प्रभाव तो नहीं डाल रहे। तो ये सब कुछ इस चैप्टर के अंदर भोजन कैसा करा जाए, भोजन संतुलन भोजन क्या होता है और आ, कुछ जो नशीले पदार्थ होते हैं उनका शरीर में कैसे विपरीत प्रभाव होता है, वो क्या होते हैं, वो कैसे बनते हैं, ये सब इस चैप्टर के अंदर हम करने वाले हैं। सीधा सीधा आपको चैप्टर के नाम से ही पता चल रहा है कि भोजन और मानव स्वास्थ्य। शायद हम क्लास में होते तो बहुत कुछ इसके ऊपर एक्सप्लेनेशन करते, बट अब यहाँ पे टाइम की एक लिमिट होती है, इसलिए अपन सीधा चैप्टर की रूपरेखा पे चलते हैं। जैसे कि चैप्टर का इंट्रोडक्शन यही है कि भोजन और मानव स्वास्थ्य। तो आपको पता है कि हम जीवन किसी मनुष्य को हो, जीवन जीने के लिए सबसे पहला काम जो होता है उसका वो होता है पोषण युक्त आहार। अब पोषण युक्त आहार का मतलब ये हुआ कि उस जो आहार यानी कि जो food ले रहे हैं, जो अपन खाना खा रहे हैं, उसके अंदर पोषण होना चाहिए। पोषण का मतलब उस भोजन के अंदर वो संतुलित होना चाहिए। संतुलित का मतलब उसमें प्रॉपर मात्रा में कार्बोहाइड्रेट, विटामिन, है ना, उसके अंदर जैसे कि आपका हर प्रकार की खनिज लवण, यानी कि ये चीज़ें आपकी उस भोजन के अंदर प्रॉपर मात्रा में होनी चाहिए। ये अपना भोजन होना चाहिए, है ना। तो इस इस चैप्टर में यही अपन पढ़ने वाले हैं। जैसे कि आपको इस चैप्टर के अंदर सबसे पहली जो लाइन है वो दे रखा है कि पोषण जीवन का आधार है और पोषण के रूप में जीव अपने वातावरण से विभिन्न पदार्थ प्राप्त करता है। ये पदार्थ पाचन क्रिया के माध्यम से जीव के शरीर का अंग बनकर शरीर की विभिन्न आवश्यकताओं की पूर्ति करता है। अच्छे स्वास्थ्य के लिए संतुलित आहार लेने की ज़रूरत होती है। देखो, अगर मानव का स्वास्थ्य अच्छा होगा तो आपको पता है उसकी ग्रोथ अच्छी होगी, उसकी किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और ये स्वास्थ्य अच्छा कब होगा? जब हम अच्छा भोजन खाएँगे, भोजन टाइम पे खाएँगे ना, तब स्वास्थ्य अच्छा होगा। क्योंकि भोजन से ही, अच्छे भोजन से ही शरीर का विकास होता है, चाहे वो कोशिका विकास हो, चाहे वो हड्डियों का विकास हो, चाहे वो ब्लड का बनना हो, जो भी अपने पास बॉडी ग्रोथ होती है वो सिर्फ एक अच्छे भोजन के आधार पर ही होती है। तो संतुलित आहार, देखो संतुलित आहार शरीर को मजबूत बनाता है और रोगों से लड़ने के लिए प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। संतुलित आहार दिमाग को तेज एवं स्वस्थ बनाता है। देखो ये अब ये जो बातें बोल रहा है कि संतुलित आहार शरीर को मजबूत बनाता है तथा रोगों से लड़ने के लिए प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। साथ ही संतुलित आहार दिमाग को दिमाग को तेज तथा स्वस्थ करता है। देखो रोगों से लड़ने की क्षमता प्रतिरोधक क्षमता होती है, ये प्रतिरोधक क्षमता कहलाती है। इसका चैप्टर अलग है अपने पास, फोर्थ चैप्टर। प्रतिरोधक क्षमता का मतलब ये हुआ कि हमें कोई भी वायरल है, बैक्टीरियल है, यानी कि किसी भी रोगाणु से लड़ने की क्षमता हमारी जितनी अधिक होती है, हमारी प्रतिरोधक क्षमता उतनी ही ज़्यादा मजबूत होती है। तो अगर अच्छा भोजन खाएंगे तो अपनी ये प्रतिरोधक क्षमता भी क्या होगी, ज़्यादा होगी। और भोजन अपन कुछ इस प्रकार का खा रहे हैं, घास फूस सा, है ना, तो उसके अंदर चाहे न्यूट्रिशन है ही नहीं, है ना, पेट भर रहा है, तो इस प्रकार के भोजन से अवॉइड करें, जंक food को अवॉइड करें, फास्ट food को अवॉइड करें, जहाँ तक हो सादा भोजन वो खाएं, है ना। उस टाइप की जो दालें हैं, प्रोटीन युक्त जो आहार लेना चाहिए अपने को, तो इसमें यही कहना चाहता है, ठीक है। उसके अलावा अच्छा जो अंडरलाइन है वो आप कॉपी में साथ साथ नोट डाउन कर सकते हो और इसको बार बार जब आप देखोगे पढ़ोगे तो इसमें से काफ़ी चीज़ आपको साथ साथ याद रहेंगी। लेक्चर को सुनने के बाद इसके क्वेश्चन भी करेंगे हम आपसे और आप उनके जवाब भी दोगे, ठीक है। ऐसे ही साथ साथ अपन इस और चैप्टर को आगे ले जाते हैं। तो देखो फिर चलता है इसके बाद चैप्टर में संतुलित आहार शरीर को मजबूत बनाता है तथा रो, रोगों से लड़ने के लिए प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाता है। साथ ही संतुलित आहार दिमाग को तेज तथा स्वस्थ बनाता है। स्वस्थ भोजन के अभाव में थकान और अन्य कई प्रकार के रोग हो सकते हैं स्वस्थ भोजन के, है ना। तो भोजन अपने को अच्छा लेना चाहिए। देखो उसके बाद आता है आपका कि अनुभवों के आधार पर ये तथ्य ठीक तरह से जान लिया गया है कि जीवन के संचालन हेतु, जीवन के संचालन हेतु कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, खनिज लवण, विटामिन, जल उचित मात्रा में उपलब्ध होना चाहिए। ये देखो ये शरीर को, ये शरीर को प्रॉपर मात्रा में हर दिन थोड़ी थोड़ी मात्रा में जो इनकी लिमिट मात्रा है, ये अपने मानव शरीर को बहुत अधिक मात्रा सख्त आवश्यकता है इनकी जीवन के संचालन हेतु। संचालन हेतु की मतलब आपको पता है जीवन में शरीर के अंदर पाचन क्रिया है, ब्लड सर्कुलेशन है, बल्कि कितनी भी जितनी भी प्रकार की ये फिजियोलॉजिकल क्रियाएँ हैं वो सब एक अच्छे भोजन पर ही डिपेंड करती हैं कि हमारा स्वास्थ्य कैसा रहेगा। ठीक है, जिसके अंदर आपका प्रचुर मात्रा में कार्बोहाइड्रेट होता है, प्रोटीन होता है, वसा होता है, खनिज लवण होता है, विटामिन्स होता है। इनकी डिटेल आगे है कि कौन से विटामिन या कौन से खनिज तत्व या कौन से पोषक तत्वों की कमी से कौन सा रोग होता है, वो रोग के कैसे लक्षण होते हैं, वो सब इस चैप्टर में अपन डिटेल पढ़ेंगे। इस चैप्टर का इंट्रोडक्शन था। संतुलित भोजन वह है जिसमें सभी आवश्यक पोषक उपलब्ध हों। अब पूछ ले संतुलित भोजन क्या है, तो संतुलित भोजन के अंदर सभी पोषक आवश्यक पोषक तत्वों का विद्यमान होना जरूरी है। ठीक है, किसी भी पोषक की भोजन में कमी या अनुपलब्धता से भोजन असंतुलित हो जाता है। देखो, अगर हम ये कहें सीधी मात्रा में कि अगर हमारे भोजन में विटामिन नहीं है, प्रोटीन नहीं है, वसा नहीं है, तो वो असंतुलित भोजन कहलाएगा। लेकिन इसका ये भी तात्पर्य नहीं है कि एक दिन हमने वसा नहीं खाई या प्रोटीन नहीं खाई तो भोजन असंतुलित हो गया। इसका अर्थ ये हुआ कि लंबे समय तक, लॉन्ग टाइम तक हमने अगर पोषण युक्त जो संतुलित आहार नहीं लिया, तब जाके उनकी कमी का अनुभव एहसास होता है शरीर को। एक दो दिन किसी चीज़ का नहीं मिलने के कारण ऐसा कुछ नहीं होता। महीने, दो महीने, तीन चार महीने तक अगर हम, तब जाके उसका बॉडी में इफेक्ट देखने को मिलता है। एक दिन घी नहीं खाने से कमज़ोर नहीं हो जाते, लेकिन एक दो साल नहीं खाने से या चार पाँच महीने नहीं खाने से उसका फ़र्क पता चलता है। आगे बात समझ में? तो इन चीज़ों का अगर संतुलित आहार में कमी है तो वो असंतुलित भोजन है, है ना, और उसका अपने को फ़र्क देखने को मिलता है लॉन्ग टाइम के बाद। ठीक है, हाँ। लंबे समय तक जब पोषण में किसी एक या अधिक पोषक तत्व की कमी हो तो उसे कुपोषण कहते हैं। इस बात को अभी आप नोट करें, कुपोषण क्या है। लंबे समय तक पोषण में किसी या किसी एक या अधिक पोषक तत्वों की कमी हो तो उसे अपन क्या कहेंगे, कुपोषण कहते हैं। कुपोषण, उसको अपन कुपोषण कहेंगे। कुपोषण का शरीर पर असर कई प्रकार से देखने को मिलता है। पोषण के विभिन्न तत्व, पोषण के विभिन्न तत्व आवश्यकताओं की पूर्ति करते हैं। अतः ये स्पष्ट है कि जिस तत्व की कमी होगी उसके द्वारा किया गया कार्य नहीं होगा। अब देखो, बात ये आती है कि पोषण की कमी है तो हमारे शरीर में विभिन्न प्रकार की क्रियाएँ कमज़ोर पड़ जाएंगी, शरीर काम करना धीरे धीरे कम कर देगा। और जिस पोषक तत्वों की, अब जैसे सोडियम है, पोटेशियम है, कैल्शियम है, मैग्नीशियम है, ये सब शरीर में अपनी अलग अलग क्रियाएं देते हैं। चाहे आप विटामिन लो, चाहे प्रोटीन लो, वसा लो, कार्बोहाइड्रेट लो, सब बॉडी में अलग अलग फंक्शन है। किसी का उपापचय में फंक्शन है, किसी का कंकाल बनाने में है, किसी का किस प्रकार से संबंध है। तो हर कोई पोषक तत्व सब अलग अलग बॉडी में फ़ंक्शन करते हैं, कार्य करते हैं और एक बॉडी को समन्वय बना कर रखते हैं। किसी भी पोषक तत्व की अगर लगातार काफ़ी लंबे समय से कमी रही तो वो शरीर को झेलना पड़ता है। अब बात आती है अपन संतुलित व असंतुलित भोजन, यानी कि बैलेंस एंड अनबैलेंस food क्या होता है। जैसे कि हमारे देश में कुपोषण का एक बड़ा कारण लोगों को सभी पोषक तत्वों से युक्त संतुलित भोजन पर्याप्त मात्रा में नहीं मिलना। अब देखो, बात तो सत्य है कि जो लोग, जिन लोगों को सख्त आवश्यकता में संतुलित भोजन की सख्त आवश्यकता होती है, वो गरीबी के कारण या किसी अन्य कारणवश वो रियल में पोषण युक्त भोजन नहीं कर पाते। और जिनको ज़रूरत नहीं है, वो चाहे रोज़ काजू बादाम खाए, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, खाएँ, लेकिन पोषक तत्व भोजन इंडिया में काफ़ी कुपोषण के शिकार, गरीबी रेखा से जीवन व्यापन करने वाले लोगों के साथ ये घटना होती है। और हम जब कभी ऐसे व्यक्तियों को देखते हैं तो खुद अनुभव करते हैं कि ये कुपोषण के शिकार है। उनके शरीर से, उनके बोल चाल से, उनके पेट ऐसे फूला हुआ होता है, ऐसे शरीर में चकते चकते से होते हैं, आँखें बाहर से आई हुई होती हैं। अब इनको आगे जाके अपन ये कौन सा जो लक्षण है, किस बीमारी के कारण होता है, वो सब देखने को मिलेगा। तो ये सब आगे डिटेलिंग में पढ़ेंगे वैसे अपन। तो संतुलित व असंतुलित भोजन की जो बात कर रहे थे, मगर कई उदाहरण ऐसे भी आते हैं कि बुरी आदतों के कारण संतुलित भोजन का उचित उपयोग नहीं हो पाता और ये और व्यक्ति कुपोषण के लक्षण प्रदर्शित करने लगते हैं। हाँ, तो सो गाइस, आप में से ऐसा कोई नहीं है, बट ऐसी आदत भी कभी मत डालना। ये बहुत बड़ा मतलब देखा जाए तो इंडिया के अंदर जो कुपोषण कुपोषण जो उल्टा इफेक्ट है, जो संतुलित आहार भी ले रहे हैं लेकिन फिर नशे में या ऐसी चीज़ों का सेवन करने लगे जिससे वो खाया पिया अंग नहीं लगता। कभी कभार घर वाले नहीं कहते कि तू इतना खाता है, तेरा कहाँ जा रहा है, तेरा खाया पिया अंग लगता है कि नहीं लगता। इसका मतलब उसमें कुछ ना कुछ ऐसी या तो कुछ बुरी आदत है या उसका शरीर कुछ उसके साथ ऐसे विपरीत इफेक्ट दिखा रहा है। जैसे लोग पोषण युक्त भोजन भी कर रहे हैं लेकिन साथ में गुटखा खा रहे हैं, मदिरा पी रहे हैं, या फिर जैसे कुछ और भी जैसे कि अफीम, गांजा, तंबाकू है ना, बीड़ी, सिगरेट, हीरोइन, ऐसे कुछ चीज़ें को उपयोग कर। हीरोइन वो हीरोइन जो फिल्मों में आती हैं वो नहीं, ये भी एक प्रकार से नशीला पदार्थ ही है, है ना। वैसे न हीरोइन भी नशीली होती हैं। तो इस प्रकार की चीज़ों का इसमें उपयोग किया गया है, ठीक है। तो बुरी आदतों के कारण संतुलित भोजन का उचित उपयोग नहीं हो पाता और व्यक्ति कुपोषण के लक्षण प्रदर्शित करने लगता है।
कुपोषण का प्रभाव शारीरिक और मानसिक दोनों प्रकार की दुर्बलताओं के रूप में प्रकट होता है। अब देखो, कुपोषण देखा जाए तो शारीरिक मतलब शरीर का कमज़ोर हो जाना और मानसिक यानी कि मनुष्य की मानसिक क्षमता भी कम हो जाती है, सोचने समझने की शक्ति कम हो जाती है, साथ में शरीर कम हो जाता है। तो कुपोषण के साथ दोनों ही प्रभाव उल्टे पड़ते हैं। तो आपको अब अपनी लाइफ में आगे से ये सब चीज़ों का ध्यान रखना, आप अभी इस उम्र में ही हो। यहाँ हम कुपोषण के कुछ प्रमुख प्रभावों की चर्चा करेंगे। अब देखो, कुपोषण कौन-कौन से चीज़ों के कारण, किस वजह से, किस प्रकार के लक्षण देखने को मिलते हैं, ये सब अपन इस चैप्टर के अंदर धीरे-धीरे करना प्रारंभ करेंगे। अब बात आती है अपने पास कि विटामिन के कारण विटामिन कुपोषण क्या चीज़ होता है। विटामिन के कारण कुपोषण के प्रभाव देखना चाहते हैं, विटामिन है ना, विटामिन कुपोषण यानी कि विटामिन की कमी से कौन सा कुपोषण होता है। विटामिन भोजन का सूक्ष्म भाग होते हैं, ध्यान रखना, विटामिन हमारे भोजन में बहुत ही अल्प मात्रा में प्रयोग होते हैं, लेकिन इनका जो कार्य है ना, इनकी कार्यशैली है, वो कार्य के दृष्टि से बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। भले ही ये अपन अपन इनको कम मात्रा में प्रयोग कर रहे हैं, लेकिन इनका बॉडी में जो उपापचयी क्रियाएं हैं, जो शरीर को समन्वय बना रही हैं, उनके केस में इनका बहुत बड़ा रोल होता है, मगर कार्य की दृष्टि से महत्वपूर्ण होते हैं। किसी एक या अधिक विटामिन की कमी होने के कारण उसके लक्षण स्पष्ट नज़र आने लग जाते हैं। या अगर विटामिन की कमी हो गई तो उनके लक्षण स्पष्ट अपने को नज़र जरूर आएंगे। निम्न तालिका में प्रमुख विटामिन की कमी से होने वाले रोगों को नीचे दिखाया गया है। अब जैसे प्रमुख विटामिनों, ये जो आपका दे रखा है, इसका अर्थ क्या हुआ कि प्रमुख विटामिनों की कमी से होने वाले रोग और उनके लक्षण, यानी कि कौन से विटामिन की कमी से हमारे शरीर में कौन सा रोग उत्पन्न होता है और उस रोग के लक्षण क्या चीज़ होते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें अपन इसके अंदर दे रखा है। जैसे कि आपने इससे भी निम्न क्लासों में कभी विटामिन के बारे में ऐसी कुछ बातें जानकारी प्राप्त कर ली होगी कि जैसे मान लो आपका विटामिन ए है, विटामिन ए कमी से होने वाला रोग है रतौंधी, है ना, ये रतौंधी रोग होता है। अब इसका जो रीज़न है वो क्या है, ये ब्लाइंडनेस होता है, है ना, प्रकाश या रात में दिखाई नहीं देता। जैसे अपन एकदम से लाइट में चलें तो अपने को कुछ नहीं दिखाई दे रहा, या रात को बिल्कुल भी नहीं दिख रहा, पूरा अंधेरा, बिल्कुल भी नहीं दिख रहा। ऐसे नहीं कि रात में तो सिर्फ वैसे भी नहीं दिखता, वैसे भी का मतलब है जैसे कि नॉर्मल जो व्यक्ति देख सकता है ये नहीं देख सकते इन चीज़ों को इस प्रकार से। तो विटामिन ए की कमी से होने वाला रोग कौन सा है, या कभी क्वेश्चन जब पूछते हैं तो ये क्या करते हैं कि रोग के लक्षण दे देते हैं और पूछते हैं इस प्रकार के लक्षण के लिए कौन सा रोग है या इसकी कौन सी कमी से ये लक्षण दिखाई देते हैं। तो ये तीनों चीज़ों आपको एक साथ आ, मतलब इनको एक साथ याद करनी पड़ेगी, है ना, ऐसे नहीं। विटामिन ए की कमी से रतौंधी रोग होता है, ब्लाइंडनेस, और आपका प्रकाश या रात में दिखाई नहीं देता है, ये इसका लक्षण है। ऐसे थायमिन जो बी ट्वेल्व है, ये बेरी बेरी रोग होता है आपका, हृदय धड़कन कम हो जाना, है ना, दिल धड़कना कम कर देता है, है ना, धड़कन कम हो जाती है। पेशियाँ और तंत्रिकाएँ कमज़ोर हो जाती हैं, यानी कि शरीर में जो पेशियों का तंत्रिका तंत्र का जो संचालन होता है, आवेग निवेग होता है, वो बहुत ठप पड़ जाता है, धीरे हो जाता है, शरीर सुस्त हो जाता है। तो ये आपका बेरी बेरी रोग होता है, ये इस रोग के लक्षण थे। ऐसे ही आपका riboflavin B two, riboflavin B two जो है ये ये इसका रोग है। इसमें भी क्या होता है आपका, मुख के किनारे एवं होठों की त्वचा का फटना, मुख के किनारे होठों की त्वचा का फटना, स्मृति में कमी, स्मृति में कमी मतलब मेमोरी, यादाश्त कम हो जाती है इससे, है ना, मेमोरी कम हो जाएगी अपनी, त्वचा फटने लग जाती है, होठ फटने लग जाती है, ठीक है, मुख मुख के किनारे के सारे जो होठ होते हैं जो मोटे मोटे फटने लग जाते हैं, जैसे आपने कभी देखा होगा, ठीक है। नियो नियासिन बी थ्री, ये भी विटामिन बी के ही पार्ट हैं। ये पेलेग्रा, इसमें जीभ व त्वचा पर पपड़ियाँ पड़ जाती हैं, ठीक है। और ये विटामिन सी की कमी से होने वाला है स्कॉर्पिक, इसमें मसूड़ों से खून आ जाता है, त्वचा पर चकत्ते बन जाते हैं, है ना। ये विटामिन सी की कमी से होने वाले रोग। आगे पढ़ोगे आप विटामिन सी कहाँ से मिलती है, ये सब अपन धीरे धीरे इन चीज़ों को पढ़ते हैं। विटामिन सी जो आपके सिट्रस फैमिली यानी कि जो खट्टे पदार्थ होते हैं, आंवला है, ऑरेंज है, नींबू है, ये सब विटामिन सी की पूर्ति करते हैं, ठीक है। तो ये विटामिन डी जो है धूप में सुबह सनलाइट के रेज से थोड़ा मिल जाता है। ये सब चीज़ें भी पढ़ेंगे, कौन सी विटामिन कौन से भोजन को खाने से इसके शरीर में मात्राएँ बराबर होती है, ठीक है। ऐसे कैल्सीफेरोल डी, कैल्सीफेरोल डी के बारे में बता दूँ, कैल्सीफेरोल डी आपका 2020 में क्वेश्चन बन चुका है, कैल्सीफेरोल डी का 2020 में क्वेश्चन आ गया है, ठीक है। इसके बारे में 2020 में क्वेश्चन पूछा गया है। कैल्सीफेरोल रोग, रैकेट्स रोग, पैरों की हड्डियाँ मुड़ जाती हैं और घुटने फास्ट पास आ जाते हैं, ये विटामिन डी की कमी से होने वाला आपका रोग है, ठीक है। इसी प्रकार से ये रोग दिया गया है आपका। फिर आपका जो दूसरा रोग होते हैं वो प्रोटीन कुपोषण है, कि प्रोटीन की मात्रा प्रचुर मात्रा में नहीं मिल पाती है तो उससे कौन-कौन से रोग होते हैं। तो सेकंड जो अपना डिजीज़ है वो सेकंड डिजीज़ किस कारण है, प्रोटीन के अभाव से अपन पढ़ने वाले डिजीज़ के बारे में पढ़ रहे हैं। प्रोटीन, प्रोटीन की कमी से कौन से रोग होते हैं। देखो, गरीब, गरीबी के कारण लोग भोजन में पर्याप्त, भोजन में प्रोटीन पर्याप्त मात्रा में सम्मिलित नहीं कर पाते हैं, ठीक है, गरीबी की कमी से, और कुपोषण का शिकार हो जाते हैं।
अब देखो ये दो बच्चे दिखाई दे रहे हैं, ये कहीं ना कहीं रोड से इनकी फ़ोटो खींची गई है बेचारों की। ये इस प्रकार के रोग देखो, एक बैठा है जो ऐसे जिसका पेट फूला हुआ है, बाहर निकल रहा है, है ना, क्वाशियोकोरस जो इसका रोग का नाम है। एक है देखो इसके पेट अंदर धस रहा है, है ना, ऐसे इसकी जो आंखें हैं ऐसे अंदर धसी हुई हैं, बिल्कुल है ना, दुबला पतला सा रोग हो रहा है बेचारा, सूख के हड्डी बन रहा है। इस ये जो रोग कहलाता है ये मेरस्मम रोग के नाम से जाना जाता है। तो इस प्रकार के प्रोटीन के की कमी से काफ़ी इस प्रकार के रोग देखने को मिलते हैं। और इसका देखा जाए तो मुख्य कारण ये भी है कि ये अपन सीधे मात्रा में ये भी कह सकते हैं कि गरीबी के कारण हो सकता है या कुछ भी मान हम सकते हैं। तो गरीबी के कारण लोग भोजन में प्रोटीन पर्याप्त मात्रा में सम्मिलित नहीं कर पाते और कुपोषण के शिकार हो जाते हैं। ठीक है, तो कुछ अंडरलाइन है वो आप याद कर सकते हो। वैसे इसमें तो सारे पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट मोस्ट पॉइंट है, एक दो बार आप पढ़ोगे अच्छे से आपको याद हो जाएंगे। फिर अपन जैसे क्वेश्चन बताएंगे तो आपको एक आइडिया मिल जाएगा कि हाँ किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है ना। हाँ, मुख्यतः छोटे बच्चे इससे ज़्यादा प्रभावित होते हैं। जो ये प्रोटीन का कुपोषण है इससे छोटे बच्चे जल्दी लपेटे में आ जाते हैं। ठीक है, गर्भवती महिलाएं और गर्भवती महिलाओं को आप उस टाइम देखो कितना भोजन का ख्याल रखना पड़ता है, क्योंकि उस टाइम उनको ज़्यादा भोजन चाहिए। और किशोर अवस्था में प्रोटीन आवश्यक पोषक तत्व है। किशोर अवस्था मतलब बाल्यावस्था, जो एक तरह से अभी आपकी जो चल रही है उसमें भी आपको प्रोटीन बहुत अधिक मात्रा में चाहिए। प्रोटीन की कमी से क्वाशियोकोरस रोग हो जाता है। जैसे कि ये बच्चा बैठा है यहाँ पे, इस प्रकार का जो रोग होता है वो किसकी कमी से होता है? वो प्रोटीन की कमी से ही होता है। बच्चे का पेट फूल जाता है, उसे भूख कम लगती है। देखो पेट मोटा है फिर भी भूख कम लग रही है। स्वभाव में चिड़चिड़ापन हो जाता है, है ना। त्वचा पीली सूखी काली धब्बेदार होकर फटने लगती है। जब प्रोटीन के साथ पोषण में पर्याप्त ऊर्जा की कमी होती है तो शरीर सूख कर दुर्बल हो जाता है और आंखें कांतिहीन एवं अंदर धंस जाती हैं। इस स्थिति में इसको हम कौन सा रोग के नाम से जाने जाएंगे? मेस्मरस। ये देखो ये रोग हो जाता है, जो ये सेकंड वाला जो पिक है ये आपका इस रोग से है, और जो फर्स्ट वाला रोग है जो आपका क्वाशियोरकोर रोग से जाना जाता है। ठीक है, अब जो अपन तीसरे प्रकार का जो कुपोषण देखना चाहते हैं वो खनिजों की कमी से, खनिजों की कमी से भी काफ़ी अधिक मात्रा में इस प्रकार के रोग देखने को मिलते हैं। मिनरल्स मेल न्यूट्रिशन, देखो को ये ये कौन सा कुपोषण होता है? खनिजों की कमी से भी काफ़ी कुपोषण देखने को मिलते हैं। जैसे कि आपको पता है कि विभिन्न प्रकार के खनिज भी शरीर संचालन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। जैसे कि मैंने अभी आपको याद दिलाया था ना, ये कैल्शियम, मैग्नीशियम, सोडियम, पोटेशियम, ये अपने शरीर में पंप की तरह कार्य करते हैं। ये ये कोशिकाओं के साथ किस प्रकार से समन्वय होते हैं, मैग्नीशियम कैल्शियम का क्या रोल होता है, है ना। आयरन जो अपना हीमोग्लोबिन होता है, एक कॉम्प्लेक्स बनाता है बड़ा जटिल, उसका केंद्रीय परमाणु होता है। तो काफ़ी चीज़ें हैं इसके अंदर, कोबाल्ट है, ये बहुत सारी चीज़ें हमारे शरीर में, काफ़ी सारे पोषक तत्व हमारे शरीर में, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, कार्बन, बहुत सारे पोषक तत्व हैं जो शरीर में, कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन तो प्रचुर मात्रा में है। तो इन सब चीज़ों में किसका रोल है, नहीं है, किसकी कमी से किस प्रकार के रोग उत्पन्न हो रहे हैं, ये सब अपने को देखने को यहाँ से मिलते हैं, ठीक है। तो तथा इसकी कमी से शरीर में कई प्रकार के विकार, विकार यानी कि दोष उत्पन्न हो जाते हैं। लोहा तत्व रुधिर के हीमोग्लोबिन का भाग होता है। मैंने कहा ना आयरन, पूछते हैं ना कभी आयरन की, जैसे खून की कमी हो गई तो बोलते हैं इसका आयरन के इंजेक्शन लगेंगे या आयरन की गोलियाँ खानी पड़ेंगी। तो जो अपना खून होता है, ब्लड होता है, उसका जो लाल कलर होता है वो भी इस हीमोग्लोबिन के कारण ही होता है। इसकी कमी से रक्तहीनता के कारण चेहरा पीला पड़ जाता है। अब कोई भी देख के बता देता है दुबला पतला चेहरा पीला सा होता है, तेरे में खून की कमी है क्या, ऐसे कैसे कर रहा है, ठीक है। तो ये चीज़ें अपनी को देख कर ही इनकी चीज़ों का अभाव पता चल जाता है। इसी प्रकार कैल्शियम हड्डियों को मजबूत बनाता है। अपने पेरेंट्स या माँ बाप बचपन से बोलते हैं दूध पिया करो शरीर मजबूत होगा, शरीर मजबूत मतलब हड्डियाँ मजबूत होंगी, ठीक है। इसकी कमी से हड्डियाँ कमज़ोर हो जाएंगी, भंगुर हो जाएंगी, हड्डियाँ कमज़ोर होंगी, विकास नहीं होगा शरीर का। और भंगुर का मतलब है जैसे कि छोटे मोटे जैसे अपन गिर जाते हैं, चोट वोट लग जाती है तो चटकने का ज़्यादा डर रहता है, है ना, लचीलापन नहीं होता फिर हड्डी में। भंगुर का मतलब जैसे चोट मारते बिखर जाना, तो भंगुर प्रवृत्ति आ जाएगी अगर शरीर में कैल्शियम की मात्रा कम होगी तो। इसलिए रोज़ शाम एक गिलास दूध पिया करो, ठीक है। आयोडीन की कमी से थायराइड ग्रंथि की क्रियाएं मंद पड़ जाती हैं और गलगंड या घेंघा रोग हो जाता है। आयोडीन जो नमक खाते हैं ना, ऐसे बोलते हैं ना आयोडीन युक्त नमक खाना चाहिए, तो वो आयोडीन युक्त नमक के बारे में बात करें, इससे किस प्रकार के रोग उत्पन्न हो जाते हैं। अब हमारे पास एक जो टेबल आई है वो इन खनिज तत्वों के अभाव में या इनके जो होने वाले रोगों के बारे में एक टेबल है आपके सामने कि कौन से तत्व का कौन सा स्रोत होता है, कि कौन सा तत्व कहाँ से मिलेगा, क्या खाने से उसकी पूर्ति होगी और उसका शरीर में मुख्य कार्य क्या है, इसके बेस में ये टेबल है। और इससे कौन-कौन से किस प्रकार के चीज़ें हमारे शरीर के साथ मेंटेन करनी होती है। जैसे सोडियम तत्व है, ये मिलता कहाँ से है? सामान्य जो नमक होता है वहाँ से सोडियम प्रचुर मात्रा में मिलता है, या मछली, मांस, अंडे, दूध, इनमें थोड़ा-थोड़ा इस चीज़ों के स्रोत होते हैं। प्रमुख कार्य क्या है? मांसपेशियाँ संकुचन होती हैं, तांत्रिक जो आपकी तंत्रिकी आवेग है, संचरण है, शरीर का विद्युत अपघटन है, संतुलन बनाना है। ये जो आपका तंत्रिका तंत्रीय आवेश है, संचरण है, ये जो मांसपेशी संकुचन है, मांसपेशियाँ संकुचन होती हैं तभी जाके हम कोई गति कर पाते हैं। जैसे आप हाथ को फ्लेक्सिबिलिटेड कर पा रहे हो, अभी क्या है फेस टू फेस नहीं है, वरना आप आप खुद जानते हो पैर का चलना, उठना, बैठना, सब में मांसपेशियों का संकुचन होता है, उसी के आधार पर हमारा शरीर समन्वय बनकर कार्य करता है और हम चल पाते हैं, ठीक है। और ये जो तंत्रिका आवेश का अर्थ ये हुआ कि जो हमारे शरीर में सूचनाओं का आदान प्रदान करते हैं, तंत्रिका कोशिकाएँ होती हैं जो शरीर की सबसे लंबी कोशिका मानी जाती है, तो ये सब इन चीज़ों के कार्य काम आता है। फिर आपका सेकंड जो दिया गया है वो पोटेशियम दिया गया है। सोडियम का अपन ने देखा, पोटेशियम, पोटेशियम सभी खाद्य पदार्थों में पोटेशियम पाया जाता है। पोटेशियम आपका बाजरे में, इन सब में खाद्य पदार्थ जो होते हैं इनमें काफ़ी मात्रा में पाया जाता है। पालक हुआ, इनमें सबसे अधिक प्रचुर मात्रा में होता है। बाकी सभी खाद्य पदार्थों में पोटेशियम होता है थोड़ा थोड़ा। इनका, इसका भी जो प्रमुख कार्य वो यही है, ये सोडियम पोटेशियम के साथ एक पंप बनाते हैं। ये धीरे धीरे आपको बात समझ में आने लग जाएंगे। मांसपेशियों का संकुचन, तंत्रिका आवेग संचरण, शरीर का विद्युत अपघटन, है ना, विभिन्न कोशिकीय क्रियाओं का संचालन करना। सोडियम पोटेशियम एक साथ ही कार्य करते हैं। सोडियम पोटेशियम पंप के नाम से भी जाने जाते हैं। कैल्शियम, कैल्शियम आपको पता है दूध में, अंडे में, हरी सब्जियों में प्रचुर मात्रा में कैल्शियम होता है और ये विटामिन डी के साथ हड्डियों एवं दांतों को मजबूती प्रदान करते हैं। ये ये जो आपका कैल्शियम है ये विटामिन डी के साथ मिलकर हड्डियां और दांत मजबूत करने का कार्य करते हैं, क्योंकि हड्डियां और दांत मजबूत होने चाहिए, वरना तो कोई भी हमको चलता व्यक्ति बोल देगा दांत तोड़ दूंगा तेरे, हड्डियां तोड़ दूंगा। अगर दूध पियेंगे मजबूत होंगे तो कौन तोड़ेगा फिर, है ना। तो ये दूध तो पीना ही पड़ेगा अपने को, हड्डियां और दांत तो मजबूत करने ही पड़ेंगे। उसके बाद फास्फोरस, फास्फोरस दूध, हरी सब्जियां, बाजरा, रागी, सूखे मेवे, यकृत, वृक्क, इन सब में फास्फोरस प्रचुर मात्रा में होता है। कैल्शियम से मिलकर हड्डियां तथा दांतों को मजबूती प्रदान करता है। ये भी कैल्शियम के साथ मिलकर कार्य करता है। कैल्शियम, ये आगे फॉर्मूले पते चलेंगे इनके कि कैल्शियम के साथ इसका फॉर्मूला बनता है हमारे शरीर के लिए, तो ये दोनों साथ मिलकर ही कार्य करते हैं। उसी के साथ अपना लोह तत्व, लोह तत्व को आप समझो, लोह तत्व बहुत अच्छा टॉपिक है। लोह तत्व में आपको पता चलेगा, लोह तत्व आयरन, लोह तत्व ये क्या होता है, आयरन इसका प्रतीक होता है, फास्फोरस का पी प्रतीक होता है, कैल्शियम का सी ए प्रतीक होता है, पोटेशियम का के प्रतीक होता है और सोडियम का एन ए प्रतीक होता है। ये आप जानते हो ना इन चीज़ों के। हाँ, सोडियम का परमाणु क्रमांक ग्यारह, पोटेशियम का उन्नीस, कैल्शियम का बीस, फास्फोरस का पंद्रह, आयरन का छब्बीस, आयोडीन का तिरपन आई होता है, ठीक है। तो ये इन चीज़ों के प्रतीक हैं। आगे बात समझ में। अब आपको लोहे तत्व के बारे में बात करना चाहते हैं। यकृत, वृक्क, अंडे, मांस, रक्त, रक्त में काफ़ी होता है, बाजरा है, रागी है, दही है, सब्जियां हैं, गाजर है, गुड़ है, गुड़ में भी काफ़ी अच्छा फास्फोरस भी होता है और आयरन भी होता है, ठीक है। तो ये इसके शर्त हैं। रुधिर में हीमोग्लोबिन का निर्माण करना और ऊतक का ऑक्सीकरण करना, ये रक्त का मुख्य कार्य है, ठीक है, ये इसका मुख्य कार्य। रुधिर में हीमोग्लोबिन जो हिमवर्ण होता है वो आयरन ही होता है।
अब आयोडीन, आप जानते हो आयोडीन की कमी से गलगंड रोग बताया अभी। नमक, समुद्री भोजन, हरे पत्तों, सब्जियां, लवण, जलीय मछली, जलीय मछली में ज़्यादा होता है, जामुन, काला नमक, इन सब में क्या होता है, आयोडीन होता है। काला, काला नमक में आयोडीन अच्छी मात्रा में होता है। थायरोक्सिन हार्मोन के निर्माण करता है, ये किसका निर्माण करता है, थायरोक्सिन हार्मोन का निर्माण करता है। तो इन सब चीज़ों का ये एक मुख्य कार्य थे इन पोषक तत्वों के बारे में। अब कल अपन मानव स्वास्थ्य के बारे में और चर्चा करेंगे कि क्या चीज़ हमें खाना चाहिए, पानी कैसा पीना चाहिए, भोजन किस प्रकार का खाना चाहिए, मिलावटी भोजन नहीं करना चाहिए, इन चीज़ों के बारे में बात करेंगे। तो आज अपन ये दो पेज पढ़ें। आप इन चैप्टरों के मुख्य ये इंडेक्स पूरी याद करनी है आपको, इंडेक्स वो भी पूरी याद करनी है। इसके अंदर भी ये जो दोनों रोग हैं उनके लक्षण क्या हैं, किसकी कमी से होते हैं, ये इंडेक्स भी याद करनी है, जैसे कि आपको बता रखा है किस प्रकार से क्वेश्चन पूछा गया है। और इस चैप्टर का इंट्रोडक्शन था और संतुलित और असंतुलित भोजन के बारे में था। तो ये जो आज अपना छोटा सा जो पार्ट है, एक इस पहले चैप्टर की शुरुआत की है, आप इसको अच्छे से थोड़ा ध्यान दें और इसको पढ़ें, ठीक है। कल अपन मानव स्वास्थ्य के बारे में बात करेंगे, क्या खाना चाहिए, पानी कैसा पीना चाहिए, पानी से, दूषित पानी से क्या हानिकारक होगा, मोटापा क्या होता है, मोटापा से कैसे छुटकारा पाएँ, रक्तचाप क्या होता है, बीपी क्या होता है, बीपी कम कैसे करे जाएँ, नशीले पदार्थ क्या होते हैं, गुटखा, मदिरा, तंबाकू, ये धीरे धीरे इस चैप्टर को, इसमें मैंने जैसे आपको बताया इसी प्रकार का फंडा है इस चैप्टर का, ठीक है। तो ये जो छोटा सा जो वीडियो बनाया, आप अब इसमें ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ें और इसको देखें। जहाँ प्रॉब्लम आए आप इसके साथ पूछ सकते हैं, शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। Thank you so much guys. आप इसमें जुड़े और उनको भी जोड़ो और ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठाओ, ठीक है। Okay, thank you so much.